जैहिन साथियो, सौगत है आपका, आपके ही यूट्यूब चैनल अमरिता क्लासेज में आज मैं आप लोगों से शेर करूँगी कि मेरी पहली सेलरी कितनी आई थी सबंस्पेक्टर की जो सेलरी होती है, वो कितनी होती है ठीक है, उत्तरपरदेश पुली सबंस्पेक्टर की सेलरी के बारे में आज हम पूरी डिस्कस्टन करेंगे कि उसमें कौन-कौन से ऐलवेंसे हमें मिलता है कौन-कौन से डिड़क्शन हमारे सेलरी से होता है, तो चलिए शुरू करते हैं का ऐच का डिशकसन सब इंस्पेक्टर का जो ग्रेट पे है वह है 42 ग्रेट पे और सब इंसपेक्टर उत्तरपरदेश पूली सब इस बेसिक पे में आपका जुड़ता है डी ये बेरनेस अलवेंस जिसे महेंगाई भत्ता कहते हैं तो मेरी जो आप देख लीजिए बेसिक पे है वो है पैतिस हजार चार सो और जो फर्स्ट मंत की जो मेरी डी आई थी वो थी दस हजार नौसो चोहत्तर रुप है उसके बाद IRA जो की हर एक सिटी के लिए अलग-अलग होता है जैसे tier 1 सिटी के लिए लग है tier 2 सिटी के लिए अलग है तो मेरी पोस्टिंग लखनव में है तो लखनव की जो 108 रुप है तो मेरी HRS में आप एड कर लिए 4,040 रुप है और कुछ अदर मिला के मेरी जो gross salary वनी थी वो वनी थी 52,102 रूपए और उसमें से मेरा जो deduction हुआ है वो है group insurance scheme के तहत 200 रूपए और मेरी NPS नहीं कटी है क्योंकि मैंने उस time NPS account नहीं खुलवाया था तो NPS कटे बीना जो मेरी salary आई थी मेरी जो first salary मेरी net salary आई थी वो थी 51,902 रूपए तो यह है UP police inspector की salary और हर छे मैने में इसमें increment मिलता है आपको फिर एक साल में भी आपका increment लगेगा उसके बाद कुछ और भी allowances आपको मिलते हैं जैसे travel allowances मिलेंगे फिर आपको द्यानिक भत्ता मिलेगा अगर कही पाहर आपकी duty लगती है तो उसके लिए भी आपको allowances मिलेगा यह सारी चीज़े आपके अगले वीडियो में मैं discuss करूंगी आज के लिए इतना ही thank you, जै हिंद